इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको अपने telegram account को अपने फ्रेंड से, अपने कॉन्टैक्ट से हाइड करना है, सो गाइस वो आप कैसे कर सकते हो। ये गाइस बहुत आसान तरीका है। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने telegram एप्लीकेशन को ओपन करना है। telegram को ओपन करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पे ऊपर इन थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। थ्री लाइंस पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पे ये सेटिंग्स वाला ऑप्शन दिख रहा होगा। आपको इस सेटिंग्स वाले ऑप्शन को ओपन करना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। तो आपको यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद फिर गाइस आपके सामने इस तरह का ऑप्शन दिख रहा होगा, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी। अब आपको इस प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी को ओपन करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। सो आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी। सो गाइस अब हमको यहाँ पे सबसे पहले फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्राइवेसी के अंदर फ़ोन नंबर पे क्लिक करने के बाद अगर ये आपने एवरीबडी कर रखा है तो आपको इसे जो है नोबडी कर देना है। नोबडी करने के बाद अब आपको वापस आना, इस ऊपर ऊपर जो टिक है इस पर क्लिक कर देना है। फिर गाइस अब आपको यहाँ पे लास्ट सीन एंड ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर गाइस इसे भी आपने एवरीवन पे सेलेक्ट कर रखा है तो आपको इसे जो है नोबडी वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट करके यहाँ से फिर आपको जो है यहाँ पे ऊपर इस राइट पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर गाइस आपको यहाँ पे प्रोफाइल फ़ोटो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और गाइस अगर आपने प्रोफाइल फ़ोटो को भी एवरीवन वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट कर रखा है तो इसे भी आपको नोबडी वाले ऑप्शन पे जो सिलेक्ट कर देना है। नोबडी पे सिलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर इस राइट क्लिक पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद गाइस अब आपको यहाँ पे इस कॉल्स वाले ऑप्शन को ओपन करना है। कॉल्स वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद अगर आपने इसे भी एवरीवन पर सिलेक्ट कर रखा है तो आपको जो है इसे भी नोबडी वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट कर देना है यहाँ से। और फिर सिलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर इस राइट वाले टिक पे टिक कर देना है। इतना करने के बाद अब गाइस आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और फिर आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे सिंक कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, तो इस सिंक कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन को यहाँ से क्लिक करके आपको डिसेबल कर देना है। फिर आपको उसी के नीचे सजेस्ट फ्रीक्वेंट कॉन्टैक्ट्स वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसे भी जो है आपको डिसेबल कर देना है।
सो गाइस इतना करने के बाद आपकी जो telegram की प्रोफाइल होगी वो कम्प्लीटली हाइड हो जाएगी और आपका कोई भी फ्रेंड या कॉन्टैक्ट आपकी फ़ाइल को जो है देख नहीं पाएगा। सो गाइस इस तरह से आप अपनी telegram की प्रोफाइल को हाइड कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।